हेलो नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं Jigyasa बहुत बहुत स्वागत करती हूं आप सभी का ASHISH SINGH lectures पे। और आज की इस वीडियो में हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं बल एवं गति के नियम के चैप्टर के बैक एंड एक्सरसाइज के क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन हम हमारा पढ़ते हैं, किसी एम द्रव्यमान की वस्तु जिसका वेग v का संवेग क्या होगा। आपके पास में कोई वस्तु है जिसका द्रव्यमान m है और उस वस्तु का जो वेग है वो v है, तो उसका संवेग बताना है। हमने पढ़ा है कि किसी भी वस्तु का किसी भी वस्तु का जो संवेग होता है वो क्या किसके बराबर है, द्रव्यमान, उस वस्तु के द्रव्यमान और उस वस्तु में उत्पन्न वेग के बराबर है। तो हम क्या बोल सकते हैं, m इंटू we, और संवेग को हम p से दर्शाते हैं, तो संवेग जो है mv हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही है यहाँ पर, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, हम एक लकड़ी के बक्से को 200 न्यूटन बल लगाकर उसे नियत वेग से फर्श पर धकेलते हैं, बक्से पर लगने वाला घर्षण बल क्या होगा। एक हमारे पास में लकड़ी का बक्सा है, उस लकड़ी के बक्से पर हम 200 न्यूटन का बल लगाते हैं, ठीक है, और जब हम उस पर बल लगा रहे हैं तो उस दौरान उस बक्से का जो वेग है वो नियत है। वेग नियत है मतलब फिक्स है, फिक्स है मतलब वेग में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, और जब वेग में परिवर्तन नहीं हुआ है तो त्वरण उत्पन्न नहीं हुआ है, और त्वरण उत्पन्न नहीं हुआ है तो जो हमारा बक्सा है वो मूव नहीं किया गया है, बक्सा जो है अपनी जगह पर ही है। तो बक्से पर लगने वाला घर्षण बल क्या होगा। अब क्योंकि बक्सा मूव तो किया नहीं है, मतलब उसके ऊपर समान मात्रा का घर्षण बल लग रहा है, तो जो बक्से के ऊपर घर्षण बल लगेगा वो कितना हो जाएगा, बक्से के ऊपर जो घर्षण बल लगेगा वो भी 200 न्यूटन का हो जाएगा, या फिर आप बोल सकते हो कि माइनस का 200 न्यूटन का हो जाएगा। क्यों माइनस का 200 न्यूटन बोल रही हूँ, क्योंकि वो हम जिस दिशा में बल लगा रहे हैं उसके विपरीत दिशा में लग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पर कि दो वस्तुएं प्रत्येक का द्रव्यमान 1.5 केजी है, एक सीधी रेखा में एक दूसरे से विपरीत दिशा में गति कर रही है। दो वस्तुएं हैं आपके पास में, दो वस्तुएं हैं, दोनों 1.5 केजी की है, दोनों ही एक दूसरे की विपरीत दिशा में गति कर रही है। टकराने के पूर्व दोनों का वेग 2.5 मीटर प्रति सेकंड था, मतलब विपरीत दिशा में, मतलब एक इस दिशा में और एक इस दिशा में। तो अगर इसका वेग मैं पाँच दो पॉइंट पाँच मीटर प्रति सेकंड ले रही हूँ तो ये इसकी विपरीत दिशा में है, मतलब इसका जो वेग होगा क्या हो जाएगा, माइनस का 2.5 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि विपरीत दिशा में गति कर रही है ना, तो एक का अगर आप प्लस ले रहे हो तो दूसरे का माइनस लेना पड़ेगा, क्योंकि दिशाएं जो है यहाँ पर विपरीत हो गई है। टकराने के पहले उनका ये वेग है, दोनों टकराती है और टकराने के बाद में एक दूसरे से जुड़ जाएगी, टकराने के बाद दोनों एक दूसरे से जुड़ जाएगी।
ठीक है, टकराने के बाद में दोनों एक दूसरे से जुड़ गई है, दोनों का वेग मास कितना है, द्रव्यमान कितना है, 1.5 किलोग्राम है। तो टकराने के बाद दोनों एक दूसरे से जुड़ जाती है, तो जुड़ने के बाद में दोनों एक ही वेग से चलेगी। तो टकराने के बाद में जब दोनों एक ही वेग से चल रही है तो मैंने मान लिया वी वेग से चल रही होगी, तो टकराने के बाद में दोनों कितने वेग से चल रही है हमें इसकी गणना करनी है। तो हमें संवेग के संरक्षण के नियम से क्या पता है कि जब कोई दो वस्तुएं टकराती है तो टकराने से पहले और टकराने के बाद दोनों का ही जो संवेग है वो बराबर रहता है। टोटल संवेग जो है टकराने के पहले वो बराबर होगा टोटल संवेग टकराने के बाद में। तो टकराने के पहले और टकराने के बाद का जो संवेग है हम इसको क्या ले सकते हैं कि ये इसका, तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि टकराने के बाद में और टकराने के पहले का संवेग जो है, टोटल संवेग जो है बराबर रहेगा। तो टकराने के पहले संवेग कितना होगा, M one U one plus M two U two बराबर M one V plus M two V, क्योंकि टकराने के बाद में दोनों जुड़ गई है ना और दोनों एक समान वेग से चल रही है, तो दोनों का संवेग मैंने, सॉरी दोनों का जो वेग है मैंने v मान लिया है, इस वजह से यहाँ पर मैंने v मेंशन करा है। एक पॉइंट पाँच इंटू टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे और इसको हम कर देंगे एक पॉइंट पाँच इंटू माइनस का टू पॉइंट फाइव, क्योंकि इसकी जो गति की दिशा है वो इसके विपरीत है इसलिए माइनस में लिया है। एक पॉइंट पाँच इंटू वी प्लस एक पॉइंट पाँच इंटू वी. यहाँ पर जो आंसर दोनों समान आएंगे और एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। क्यों? क्योंकि 1.5 को 2.5 से दोनों ही स्थिति में मल्टीप्लाई कर रहे हैं, एक प्लस का आएगा एक माइनस का आएगा, तो ये कितना हो जाएगा जीरो बराबर, यहाँ पर मैं v कॉमन ले लूंगी, यहाँ पर जब मैंने v कॉमन ले लिया है तो क्या आ जाएगा मेरे पास में, ये थ्री हो जाएगा, थ्री इधर जाके डिवाइड होगा तो कितना हो जाएगा जी जीरो। मतलब टकराने के बाद में दोनों ही वस्तुएं जो हैं रुक गई हैं, गति नहीं कर रही है। क्लियर हुआ ये क्वेश्चन आपका, जीरो हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। ये गति के नियम के तृतीय नियम के अनुसार जब कोई वस्तु किसी वस्तु को धक्का देते हैं तो वस्तु में उतना ही बल के साथ में हमें भी विपरीत दिशा में धक्का देती है। मान लो कि आप किसी वस्तु को धक्का दे रहे हो और धक्का देने पर आप जितना बल, आप जितना बल इस वस्तु पर लगा रहे हो उतना ही बल ये वस्तु आप पर भी लगा रही है, बराबर मात्रा का लगाती है लेकिन विपरीत दिशा में लगाती है न्यूटन के गति के तृतीय नियम के अनुसार। तो जब हम किसी ट्रक को धक्का देते हैं जो सड़क के किनारे खड़ा है, संभवतः हमारे द्वारा बल आरोप, आरोपित करने पर भी गतिशील नहीं होता है या नहीं हो पाएगा। अगर आपके सड़क के किनारे एक ट्रक को खड़ा हुआ देखते हो और आप जाकर क्या करते हो, उस ट्रक को धक्का लगाने लगते हो। जब आप उस ट्रक को धक्का लगाने लगते हो तो क्या हम देखते हैं कि वो ट्रक जो है गति में नहीं आता है, गतिशील नहीं हो पाता है। तो इस चीज के लिए एक बच्चा क्या स्टेटमेंट देता है कि दोनों ही बल, जब हम क्या कर रहे हैं, हम ट्रक के ऊपर हम ट्रक के ऊपर क्या कर रहे हैं, हम जब ट्रक के ऊपर बल लगा रहे हैं, हम जब ट्रक को धक्का दे रहे हैं तो ट्रक भी हमारे ऊपर ट्रक भी हमारे ऊपर क्या करेगा, बल लगाएगा। अगर हम ट्रक पर बल लगा रहे हैं तो ट्रक भी हमारे ऊपर बल लगाएगा ना, और उतनी ही मात्रा लगा, उतनी ही मात्रा का लगाएगा, लेकिन विपरीत दिशा में लगाएगा। ठीक है, चलो इतना तो हमने स्टेटमेंट से देख लिया है। तो एक विद्यार्थी इस चीज को सही साबित करने के लिए कह रहा है कि जो दोनों बल हैं वो विपरीत दिशा में लग रहे हैं और बराबर हैं, तो ये दोनों बल एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। मतलब मैं जितना बल ट्रक पे लगा रही हूं ना, मेरे द्वारा लगाया गया बल कैंसिल हो गया है उस बल से जो ट्रक मुझ पर लगा रहा है। तो ये क्या तर्क सही है या गलत है? तो बच्चों देखो, हमने जब न्यूटन के गति का तृतीय नियम पढ़ा था तो हमने देखा था कि जब कोई वस्तु क्रिया प्रतिक्रिया करती है तो क्रिया प्रतिक्रिया जो है दो अलग-अलग वस्तुओं पर लगती है, और जब कोई क्रिया, अगर मैं एक एक्शन कर रही हूँ सामने वाले ऑब्जेक्ट पर और सामने वाला ऑब्जेक्ट प्रतिक्रिया कर रहा है मेरे ऊपर, तो हम दोनों एक दूसरे के हम दोनों एक दूसरे के बल को कैंसिल नहीं कर सकते हैं। हाँ, लेकिन अगर यही बल यही बल एक ही वस्तु पर विपरीत दिशा से लग रहा होता ना, कि ये एक वस्तु है, इसके ऊपर इस दिशा से कोई बल लग रहा है और उसकी विपरीत दिशा से भी कोई बल लग रहा है, एक ही वस्तु पर अगर बल लगता ना तो ये एक दूसरे को कैंसिल कर देती। लेकिन यहाँ पर जो बल है दोनों एक दोनों ही जो बल है वो अलग-अलग वस्तुओं पर लग रहे हैं, जिसके कारण ये एक दूसरे को कैंसिल नहीं करेंगे, इसलिए जो बल है तो ये तो उसका स्टेटमेंट गलत हो गया है। अब हमें बताना है कि ट्रक क्यों नहीं मूव हुआ। तो भाई जब हम ट्रक के ऊपर बल लगा रहे हैं तो ट्रक का द्रव्यमान ज्यादा है, जिसकी वजह से उसका जड़त्व ज्यादा है, और बहुत ज्यादा जड़त्व होने के कारण क्या है, जो फ्रिक्शन फोर्स है किसके बीच में, जो घर्षण बल है ट्रक और जमीन के बीच में, वो बहुत ज्यादा है, और हमारे द्वारा आरोपित बल उस फ्रिक्शन फोर्स से, उस घर्षण बल से कहीं ज्यादा कम है। तो अगर हम ट्रक को गतिशील करना चाहते हैं तो हमें घर्षण बल से अधिक बल लगाना पड़ेगा, तभी हमारा ट्रक जो है गतिशील होगा। यहाँ पर स्टेटमेंट में आपको यही आंसर लिख करके दिया गया है, आप चाहें तो इसे क्लिक कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट्स का ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा न्यूमेरिकल है कि 200 ग्राम द्रव्यमान की एक हॉकी की गेंद 10 मीटर प्रति सेकंड की वेग से सीधी रेखा में चलती हुई 5 किलोग्राम द्रव्यमान के गुटके के संगठित करती है तथा उससे जुड़े जाती है। उसके बाद दोनों साथ उसी रेखा में गति करते हैं, संगठित के पहले और संगठित के बाद, टक्कर के पहले और टक्कर के बाद कुल संवेगों की गणना कीजिए। तो संवेग के संरक्षण के नियम से हमें पता है कि जब भी, भी कोई वस्तु है आपस में जाकर के टकरा देती टकराती है और उन पर बाहर से कोई बल ना लगाया हो तो उनके संवेग में जो परिवर्तन होता है, टक्कर के पहले जितना संवेग है और टक्कर के बाद में जितना संवेग है उसमें परिवर्तन जीरो होता है। या फिर आप बोल सकते हो कि संवेग टक्कर के पहले जितना संवेग था और टक्कर के बाद में जितना संवेग है वो दोनों समान रहेंगे। तो टक्कर के पहले मान लो अगर मैं P1 संवेग मान रही हूँ, टक्कर के बाद में मैं P2 संवेग मान रही हूँ, तो दोनों बराबर होंगे। हमें दोनों को ही पता करना है। तो यहाँ पर हमें संवेग में परिवर्तन, अगर आपको संवेग निकालना है तो संवेग क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी। तो हमें पहले, और दो ऑब्जेक्ट हैं तो दोनों के मास और वेलोसिटी को हमको जोड़ना पड़ेगा, तभी टक्कर के पहले का हमें संवेग पता पड़ेगा। तो हम पहले जो इन्फॉर्मेशन दी गई है वो लिख लेते हैं, फिर उसे हम संवेग की गणना करेंगे।
हॉकी बॉल जो है उसका द्रव्यमान है 200 ग्राम। हॉकी बॉल का द्रव्यमान है 200 ग्राम। मैं उसे क्या कर लूंगी, उसे मैं कन्वर्ट कर लूंगी, उसे मैं कन्वर्ट कर लूंगी किलोग्राम में और हजार से भाग दे दूंगी, तो ये कितना हो जाएगा, 0.2 किलोग्राम। ठीक है, इतना हो गया। अब ये जाकर के पांच किलोग्राम वाले पांच किलोग्राम वाले गुटके से टकरा जाती है, तो जो मास टू है हमारा, दूसरी वस्तु का जो मास है पांच किलोग्राम होगा। जब ये पहले मूव करती हुई जाती है तो टकरा जाती है और उस समय इसकी जो इसका जो वेग है कितना है, दस मीटर प्रति सेकंड है। ऑब्वियसली जो आपका बॉक्स है लकड़ी का जिससे जाकर के टकरा रही है उसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी है, मतलब वो रेस्ट में है, तो ये कितना हो जाएगा, जीरो। और टकराने के बाद में उनके संवेग की गणना करनी है, और जो मतलब संवेग पहले जितना संवेग था उसकी गणना करनी है, बाद में जितना संवेग था उसकी गणना करनी है। और टकराने के बाद में टकराने के बाद में क्या होगा, दोनों एक ही रेखा में जुड़ करके दोनों एक ही रेखा में गति करेंगे। मान लो ये जाकर के बॉल इससे टकरा गई है और दोनों एक ही रेखा में गति करेंगे, तो इन दोनों की गति कितनी होगी, इन दोनों का वेग कितना होगा, क्योंकि दोनों जुड़ गए हैं तो दोनों का वेग एक समान ही होगा, तो हम उसे v मान लेते हैं। तो ठीक है, सारी चीज़ें हम क्लियर करेंगे। मतलब यहाँ पर हमें एक तो क्या कैलकुलेट करना है, ये कैलकुलेट करना है, दूसरा हमें v कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम P1 कैलकुलेट कर लेते हैं। संगठित के पहले का संवेग अगर आपको फाइंड आउट करना है तो आप क्या लिख दोगे, m one U one plus m two U two. कितना द्रव्यमान है आपका, 0.2 केजी बॉल का द्रव्यमान है और उसका जो वेग है 10 है, प्लस एम टू कितना है 5 और you to कितना है 0 है, तो इसको हम 0 लिख देंगे। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो संवेग कितना आ जाएगा, 2 किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड का संवेग यहाँ आ जाएगा। हमें पता है संवेग के संरक्षण के नियम के से कि टकराने से पहले का और टकराने के बाद का संवेग जो है बराबर होगा, इस वजह से हम क्या लिख देंगे, P1 और P2 जो है दोनों बराबर होंगे और कितने हो जाएंगे, दो किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड के हो जाएंगे। अब टकराने के बाद में इन दोनों ही वस्तुओं का वेग कितना होगा या किस वेग से गति कर रही है हमें वो भी निकालना है। तो हमें क्या पता है, P1 बराबर P2 होता है, नियम से हमें मालूम है। P1 हमने कितना निकाल लिया है, दो किलोग्राम निकाल लिया है। इसको मैं ऐसे लिख लूँ, M one V plus M two V लिख सकते हैं ना, P2 को ऐसे लिख सकते हैं, फाइनल वेलोसिटी के टर्म्स में हम लिख सकते हैं इसको। एम वन कितना है, zero point two into V plus M two कितना है, पाँच इंटू we. यहाँ से v कॉमन ले लूंगी, इसमें से पूरे में से v कॉमन ले लूंगी तो कितना हो जाएगा, zero point two plus five V, दोनों को जोड़ दूंगी तो कितना हो जाएगा, two is equals to five point two V, ये इधर आकर के डिवाइड हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, Fifty two is equals to V. अब हम इसे डिवाइड करके देख लेते हैं, इसे हम डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर हम डिवाइड करके देख लेते हैं कि 52 को डिवाइड करना है 20 से, बट ऑब्वियसली ये छोटा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर पॉइंट लगा लेंगे, यहाँ जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर सिर्फ 50 होता तो चार बार ही चला जाता, लेकिन फाइव फोर जा ट्वेंटी होता है, 52 जो है वो वैल्यू ज़्यादा है, मतलब 3 से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और जब इसको हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास में, 3 से मल्टीप्लाई करने पे सिक्स वन फिफ्टी सिक्स आ जाएगा हमारे पास में। करके देख लेते हैं फिर भी एक बार हम कि 3 से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो 3 से करेंगे तो वन फिफ्टी सिक्स, सिर्फ दो डिजिट तक ही चाहिए होता है इसलिए हम दो डिजिट तक ही सॉल्व करेंगे। ये हो जाएगा 9, ये हो जाएगा 10, 10 में से 6 गया 4, 9 में से 5 गया 4, 0 लगाया तो फाइव एट जा फोर्टी, तो फिफ्टी टू इंटू एट करके देख लेते हैं हम, एट टू जा सिक्सटीन, वन ऊपर करेंगे एट फाइव जा फोर्टी, फोर्टी वन, तो यहाँ हमारे पास में हो जाएगा zero point three eight four one six. अब इसको माइनस नहीं करेंगे क्योंकि हमें सिर्फ दो डिजिट तक ही वैल्यू निकालनी है, तो v is equals to हम लिख लेंगे zero point three eight metre प्रति सेकेंड। टकराने के बाद में दोनों ही 0.38 मीटर प्रति सेकंड के वेग से चलने लगेगी एक ही दिशा में। अब यहाँ पर जो है फाइव बाई थर्टीन ही छोड़ दिया, आप इसको सॉल्व करके देखोगे तो आपका आंसर लगभग यही आएगा। 10 ग्राम द्रव्यमान की एक गोली सीधी रेखा में 150 मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल करके एक लकड़ी के गुटके से टकराती है और 0.03 सेकंड के बाद रुक जाती है। तो यहाँ पर आपकी एक बुलेट है वो जाकर के एक लकड़ी से टकरा गई है और 0.03 सेकंड के बाद में वो रुक जाती है। तो यहाँ पर आपको समय कितना दे दिया है, 0.03 सेकंड का समय दे दिया है। गोली का द्रव्यमान कितना दिया है आपको, 10 ग्राम दिया है। हम इसको किलोग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे 1000 से डिवाइड करके, तो हमारे पास में कितना हो जाएगा, 0.01 किलोग्राम की आपकी क्या हो गई है, बंदूक की गोली हो गई है। उसका वेग कितना था, कितने वेग से चल करके गई है वो, 150 मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल करके गई है। अब जाकर के वो टकराएगी तो उसका जो अंतिम वेग है वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। उसका अंतिम वेग कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जो लकड़ी का गुटका है ऑब्वियसली वो आपका किसमें है, रेस्ट में है, तभी तो जाकर के उसे टकराई है, रेस्ट में है, ठीक है, रेस्ट में है। तो यहाँ पर जो इसका प्रारंभिक और अंतिम वेग होगा दोनों ही इसके जीरो हो जाएंगे। आपको क्या निकालना है कि जब ये गोली लकड़ी से टकराएगी तो कितनी अंदर तक जाएगी और लकड़ी कितना बल लगाएगी आपकी बंदूक पर, सॉरी लकड़ी कितना बल लगाएगी आपकी गोली पर, आपको ये भी फाइंड आउट करना है। तो आपको एक तो क्या निकालना है, एफ टू वन निकालना है दूसरी चीज आपको निकालनी है कि एस कितनी दूरी तक जाएगी, ठीक है। तो एस निकालने के लिए हमारे पास में v is equals to U plus A T है, तो इससे तो नहीं निकलेगा। दूसरी इक्वेशन है s is equals to U T plus half A T square, उससे निकल सकता है। और तीसरी इक्वेशन है v square minus U square is equals to two A S, इससे भी हमारा एस निकल सकता है, दूरी निकल सकती है। पर दोनों ही इक्वेशन में कैलकुलेशन के लिए आपको त्वरण की आवश्यकता पड़ेगी, तो पहले हम त्वरण निकाल लेते हैं। गोली का त्वरण निकालने के लिए हम ये वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं, a is equals to v minus U by T, ये वाला फॉर्मूला हम लगा सकते हैं ना। गोली बाद में जाकर के रुक जाती है तो जीरो, पहले कितनी थी 150 मीटर प्रति सेकंड की स्पीड से चल रही थी, और समय कितना लगा है उसे 0.03 सेकंड का, ठीक है। यहाँ हो जाएगा ये a is equals to minus का 150, यहाँ से जाएगा तो ऊपर 100 अपॉन थ्री, थ्री फाइव ज़ा, तो a कितना हो जाएगा हमारे पास में माइनस का 5000 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का त्वरण जो है आपकी गोली में उत्पन्न होगा। क्योंकि नेगेटिव है तो हम बोल सकते हैं कि मंदन यहाँ हुआ है, रिटार्डेशन हुआ है। अब आपको निकालनी है गोली द्वारा तय की गई दूरी, कितने अंदर तक भेदेगी वो। एस निकालना है हमें। एस निकालने के लिए हम गति का तीसरा समीकरण लगाएंगे जो क्या है, v square minus U square is equals to two A S. V square कितना है हमारे पास में, वी स्क्वायर जीरो हो जाएगा, बंदूक की गोली है जो आगे जाकर के रुक गई। You square हमारा हो जाएगा 150 fifty into one fifty is equals to two, त्वरण जो है माइनस का 5000 और एस हमें निकालना है। यहाँ पर इसे सॉल्व कर लेंगे हम, कितना हो जाएगा माइनस वन फिफ्टी इंटू वन फिफ्टी, ये दोनों इधर आकर डिवाइड हो जाएंगे तो कितना हो जाएगा टू इंटू माइनस का फाइव थाउजेंड और एस बराबर में कट हो गया, ये भी कट हो गया। फाइव की टेबल से हम काटते हैं तो कितनी बार कटेगा, टेन टाइम्स, और फाइव की टेबल से ही कट जाएगा आपका थ्री टाइम्स। वापस से इसको फाइव की टेबल से काटते तो ये कट जाएगा हमारा, फाइव की टेबल से काटेंगे तो टू टाइम्स और ये थ्री टाइम्स, तो ये कितना हो जाएगा माइनस का नाइन बाई फोर। माइनस के नाइन बाई फोर को हम अगर फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं तो कितना हो जाएगा टू पॉइंट, और यहाँ पर जो माइनस का साइन है वो उसको कैंसिल कर देगा, तो हमारे पास में जो आंसर है वो कितना हो जाएगा टू पॉइंट टू फाइव मीटर की दूरी जो है आपकी बंदूक द्वारा ट्रेवल की गई है। एस भी आ गया। अभी एक चीज़ और पूछी है क्वेश्चन में, एक चीज़ क्वेश्चन में और पूछी है, एक चीज़ क्वेश्चन में और क्या पूछी है कि जब आपकी गोली, जब आपकी गोली है इस लकड़ी से टकराई है तो टकराने पर, थोड़ा बड़ा करके बना रही हूँ मैं इसको, टकराने पर इस इस बोर्ड ने गोली पर कितना बल लगाया है, तो उतना ही बल लगाएगा जितना गोली ने लकड़ी पर लगाया है, उतना ही बल लगाएगा। क्रिया प्रतिक्रिया से हमें पता है, बस नेगेटिव दिशा में लग जाएगा। तो देखो हमें अगर बल निकालना है तो हमारे पास में त्वरण पता होना चाहिए, लेकिन बोर्ड तो हमारा रेस्ट में ही था तो उसमें तो कोई त्वरण उत्पन्न हुआ नहीं है। तो हम क्या करेंगे, गोली का त्वरण निकाल लेंगे। जितना गोली का त्वरण होगा, गोली का त्वरण हमने निकाल लिया पहले से ही, तो गोली के द्वारा जितना बल लगा है उतना ही बल गोली पर लगा है लकड़ी के द्वारा। तो हम क्या लिख लेंगे, F two one is equals to M. two one क्यों लिख रही हूँ, क्योंकि दूसरी ने पहली पर लगाया है ना, दूसरी वस्तु मेरी लकड़ी है। तो कितना हो जाएगा, F two one is equals to, mass कितना था गोली का, जीरो पॉइंट जीरो वन, गोली का मास कितना था जीरो पॉइंट जीरो वन और त्वरण कितना था पांच हजार माइनस का, ठीक है। तो कितना हो जाएगा ये जीरो पॉइंट जीरो वन और त्वरण कितना था हमारे पास में पांच हजार माइनस का, ठीक है। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा, एफ टू वन आएगा हमारा माइनस का पचास न्यूटन। अब जो ऑलरेडी हमारा आ, बल आया है वो नेगेटिव आया है, तो यहाँ पर एफ टू वन किसके बराबर है, एफ टू वन बराबर है माइनस के। यहाँ पर हम इस चीज को ऐसे लिख लेते हैं पहले कि हम क्या निकाल रहे हैं, गोली द्वारा बल निकाल रहे हैं कि गोली के द्वारा कितना बल लगा है, गोली के द्वारा कितना बल लगा है, क्योंकि हमने गोली की वैल्यूज पुट करी है ना, इसलिए हम मान लेते हैं कि गोली के द्वारा हमारा कितना बल लगा है। तो गोली के द्वारा हमारा कितना बल लगा है, एफ वन टू लगा है, क्योंकि हमने मान किसके पुट करें, गोली के करे हैं। अब हमें क्या पता है कि एफ वन टू बराबर है माइनस के एफ टू वन के, तो एफ वन टू कितना है हमारे पास में, एफ वन टू है हमारे पास में पचास न्यूटन का माइनस का, और ये बराबर हो जाएगा माइनस एफ टू वन के, पचास से पचास कट जाएगा, तो मतलब पचास न्यूटन का बल लगाया गया है लकड़ी के द्वारा, लकड़ी के द्वारा गोली पर। ये हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व। यहाँ पर मैंने बाद में चेंज इसलिए करा नहीं तो आपको कंफ्यूजन होता। अगर मैं डायरेक्ट फिफ्टी कर देती बिना साइन हटाए, मैं डायरेक्ट उसको फिफ्टी दिखा देती तो कंफ्यूजन हो सकता था, इसीलिए मैंने यहाँ पर इसको एफ वन टू कर दिया है, नहीं तो मैं डायरेक्ट फिफ्टी न्यूटन भी लिख सकती थी, जैसा कि क्वेश्चन में सॉल्व करके यहाँ दिखाया गया है। एक वस्तु जिसका द्रव्यमान एक किलोग्राम है, आपके पास में एक वस्तु है जिसका द्रव्यमान कितना है, एक किलोग्राम आपकी वस्तु का द्रव्यमान है। दस मीटर प्रति सेकंड के वेग से एक सीधी रेखा में चलते हुए विराम अवस्था में रखे एक पचास किलोग्राम के द्रव्यमान के लकड़ी के गुटके से टकराती है। तो यहाँ पर जो आपकी वस्तु है वो, इसका आरंभिक वेग कितना था, दस मीटर प्रति सेकंड था, और जाकर के ये टकरा जाती है एक लकड़ी के गुटके से जिसका द्रव्यमान है पाँच किलोग्राम।
उसके बाद दोनों साथ साथ उसी मतलब है ना, यहाँ पर एक वस्तु है, ये आपकी दूसरी वस्तु है, ये जाकर के इसे टकरा जाती है और टकराने के बाद में दोनों जुड़ जाएंगे और जुड़ने के बाद में दोनों एक ही दिशा में गति करेंगे। तो कितने वेग से गति कर रहे हैं ये आपको बताना है। यहाँ पर जो आपकी पहली वस्तु है वो विराम अवस्था में थी, क्योंकि क्वेश्चन से क्वेश्चन में कोई भी जानकारी दी नहीं गई है ना कि दूसरी वस्तु के वेग के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी गई है, बस बोला कि जाकर के टकरा देता है, तो हमने क्या मान लिया है कि ये विराम में होगा। अब जब दोनों जाकर के एक दूसरे से टकरा जाते हैं और जुड़ जाते हैं तो दोनों एक ही वेग से गति करेंगे जो कि v हो जाएगा। टकराने से संगठित के पहले तथा संगठित के बाद कुल संवेगों की गणना करनी है और आपस में जुड़े हुए संयोजन के वेग की भी गणना करनी है। मतलब आपको टकराने के पहले संवेग कितना था, टकराने के बाद में संवेग कितना था वो बताना है और v भी बताना है। तो संवेग संरक्षण के नियम से क्या पता है कि P1 बराबर P2 होगा, तो हम P1 निकाल लेते हैं, P1 निकाल लेंगे तो P2 भी हमारे पास में आ जाएगा। P1 कितना हो जाएगा, M1 U1 plus M2 U2। M1 कितना है आपके पास में एक किलोग्राम का और U कितना है दस, प्लस पाँच इंटू जीरो, ये तो टर्म पूरी कैंसिल। तो यहाँ पर जो हमारा संवेग है वो कितना हो जाएगा दस किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड का। अब क्योंकि संवेग के संरक्षण के नियम से P1 बराबर P2 होता है तो हम क्या बोल सकते हैं कि P1 और P2 दोनों बराबर हो जाएंगे और दोनों कितने हो जाएंगे, टक्कर के बाद में और टक्कर के पहले जो संवेग है वो दस किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड के हो जाएंगे। टकराने के बाद में कितना वेग होगा दोनों वस्तुओं का ये आपको बताना है। तो टकराने के बाद में जो वेग होगा वो हम इस तरीके से लिख सकते हैं, संवेग संरक्षण के फॉर्मूले से ही निकालेंगे क्योंकि वहां से हमने फॉर्मूला डिराइव किया था, इस चीज़ को ही तो हमने प्रूव किया था कि टकराने के पहले और टकराने के बाद में जो संवेग है वो आपका बदलता नहीं है, बराबर रहता है। तो उसी चीज़ के स्टेटमेंट को लेकर के हम यहाँ से वैल्यू निकाल लेंगे। एम टू वी टू, यहाँ पर प्लस का साइन आएगा। अभी ये चीज़ हमने पूरी सॉल्व करी है, कितनी आई थी, दस आई थी। इस चीज़ को सॉल्व करा था दस आएगा तो इधर दस लिख लूंगी, बराबर एम वन कितना है आपके पास में one into V plus M two कितना है फाइव इंटू वी, क्योंकि दोनों बराबर हैं इसलिए हमने इसको वी मान लिया है। यहाँ पर कॉमन ले लेंगे हम और ये कितना हो जाएगा सिक्स, नीचे अपॉन सिक्स हो जाएगा और वी, इसको मैं सॉल्व करूंगी तो कितना हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स सिक्स मीटर प्रति सेकंड जो है दोनों जुड़ जाएंगे और दोनों 1.66 मीटर प्रति सेकंड के वेग से एक ही दिशा में गति करते हुए नजर आएंगे। ये भी आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। छोटे छोटे क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा डिटेल वाले क्वेश्चन इसमें नहीं है। छोटा छोटा फॉर्मूला लगाना है और आंसर सॉल्व करते जाना है आपको।
100 किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु का वेग एक समान त्वरण से चलते हुए 6 सेकंड में 5 मीटर प्रति सेकंड से 8 मीटर प्रति सेकंड हो जाता है। वस्तु के पहले और वस्तु के बाद के संवेगों की गणना करें, उस बल के परिमाण की गणना करें जो उस वस्तु पर आरोपित है। उस वस्तु पर कितना बल लगाया है आपको ये पता लगाना है, और वस्तु के पहले और वस्तु के बाद, मतलब पहले कितना संवेग था वस्तु का ये पता लगाना है, और बाद में कितना संवेग हो गया वस्तु का आपको ये पता लगाना है। तो यहाँ पर हम क्या देख लेते हैं कि क्या आपकी एक वस्तु है जिसका द्रव्यमान कितना है, 100 किलोग्राम है। इसके ऊपर मान लीजिए, हमें नहीं बताया इसलिए मान लेते हैं कि एफ अमाउंट का कोई बल लगा होगा जिससे इसका वेग 5 मीटर प्रति सेकंड से बदल करके 8 मीटर प्रति सेकंड हो गया है। और ऐसा करने में इसको, इस वस्तु का, इस वस्तु ने समय कितना लिया है, 6 सेकंड का। 6 सेकंड में इसका जो वेग है वो बदल गया है बल लगाने पर। तो पहले कितना संवेग था, तो बल लगाने से पहले इसका संवेग P1 होगा और बल लगाने के बाद में इसका संवेग P2 होगा। P1 को हम क्या लिख सक, सक, लिख सकते हैं, mu लिख सकते हैं, क्योंकि ये इसकी आरंभिक वेग है और ये इसका अंतिम वेग है। तो आरंभिक वेग कितना हो जाएगा इसका 5, और वेग जो है इसका वो सॉरी द्रव्यमान जो है इसका 100 है, तो 100 इंटू पाँच, P1 बराबर 500, 100 किलो ये ना, हाँ, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। वैसे ही बाद में इसका वेग कितना हो जाएगा, द्रव्यमान इंटू वेग ही होगा बाद में भी, पर बाद का वेग कितना है, 8 है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 100 इंटू आठ और P2 जो है हमारे पास में हो जाएगा 800 किलोग्राम मीटर प्रति second. Simple easy easy question पूछ रहा है ये। क्वेश्चन को पार्ट्स में करोगे तो वैसे भी इजी लगेगा और सब कुछ मिक्स कर दोगे तो आपको टफ लगेगा। अब उसने क्या पूछा है कि कितना बल लगा है, वस्तु पर कितना बल लगाया है जो उसका संवेग 500 मीटर प्रति सेकंड से 800 किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड हो गया है। संवेग बोल दो या फिर वेग के टर्म्स में आप बोलना चाहो तो कहो कि वस्तु पर कितना वेग लगा, कितना बल लगा है कि जो वस्तु का वेग 5 मीटर प्रति सेकंड से 8 मीटर प्रति सेकंड हो गया है। तो हमें न्यूटन के न्यूटन ने जो गति के नियम दिए थे उसके दूसरे नियम से हमें क्या पता है कि वस्तु पर जितना बल आरोपित होगा वो बराबर होगा वस्तु के अंदर संवेग में परिवर्तन के दर के। संवेग में परिवर्तन को हम डेल पी से दर्शाते हैं, ये डेरिवेशन हमने किया था तब हमने ये फॉर्मूला वहां देखा था। तो यहाँ पर F हमें निकालना है, डेल पी को क्या लिख दूंगी, P2 two minus P one, और टाइम कितना लग रहा है 6 सेकंड का। ये कितना हो जाएगा 800 माइनस 500 बटा छः, ये कितना हो जाएगा हमारे पास में तीस, तीन सौ और छः, छः की टेबल से हम इसको काट देंगे तो कितना बल लगाया गया है वस्तु पर, जो बल लगाया गया है वो है पचास न्यूटन का। और जो बल लगाया है हमने वो वस्तु की गति की ही दिशा में लगाया है, इस वजह से पॉजिटिव आपका आंसर आया है। ठीक है, इतना समझ में आया कैसे करना है? एकदम स्लो स्लो जाना है, बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी नहीं रखनी है, पैनिक नहीं करना है, शांति से क्वेश्चन पढ़ना है, इन्फॉर्मेशन निकालनी है, सोचना है कौन सा फॉर्मूला लगेगा, वैल्यू पुट करनी है, सॉल्व करना है और आंसर निकालना है। आई होप आपको अब क्लैरिटी मिल रही है, अब आपको कंफ्यूजन नहीं रह रहा होगा कि किस तरीके से हमें क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पर अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अख्तर, किरण और राहुल किसी हाईवे पर जा रहे थे और उनकी तीव्र गति से चलती हुई कार में बैठे हैं तीनों। अचानक से उड़ता हुआ कीड़ा गाड़ी के सामने के शीशे से आ टकराया और वह शीशा वह शीशे से चिपक गया। मतलब एक कीड़ा उड़ता हुआ आया उनकी गाड़ी पर और टकरा करके, मतलब ये गाड़ी है और कीड़ा आया और चिपक गया। तो जब कीड़ा चिपक गया है तो तीनों आपस में डिस्कशन कर रहे हैं। डिस्कशन क्या, विवाद ही कर लिया उन्होंने, थोड़ा सा अलग अलग स्टेटमेंट दे रहे हैं उस कीड़े और गाड़ी को लेकर के। आइए पढ़ते हैं क्या क्या देते हैं। किरण बोल रही है कि कीड़े के संवेग कीड़े के संवेग परिवर्तन का परिमाण कार के संवेग परिवर्तन के परिमाण की अपेक्षा बहुत अधिक है। किरण कह रही है कि जब आपकी कार से कीड़ा आकर के टकराया है तो कार के संवेग में जो परिवर्तन हुआ है और कीड़े के संवेग में जो परिवर्तन हुआ है, दोनों के संवेग में परिवर्तन हो गया है, तो दोनों के संवेग में जो परिवर्तन हुआ है उसमें से कीड़े के संवेग में ज्यादा परिवर्तन हुआ है। क्या बोल रही है किरण? किरण कह रही है कि कीड़े के संवेग में परिवर्तन ज्यादा हुआ है, ऐसा किरण कह रही है। ज्यादा हुआ है क्योंकि टक्कर हुई है ना, टक्कर हुई है तो संवेग में परिवर्तन आएगा। संवेग में परिवर्तन अब आया है तो किरण कह रही है कि कीड़े के संवेग में ज्यादा परिवर्तन आया है। क्यों ऐसा क्यों बोल रहा है? क्योंकि कीड़े का जो वेग है ना अचानक से बदल गया। कीड़ा उड़ता हुआ आ रहा था अपने एक वेग से और गाड़ी के शीशे से टकराया तो अचानक से उसका वेग जीरो हो गया, तो उसके वेग में काफी ज्यादा परिवर्तन आ गया है, इस वजह से उसके संवेग में परिवर्तन ज्यादा आया है। दूसरा, जो कार थी उसके संवेग में तो कोई परिवर्तन नहीं आया है। क्यों? क्योंकि कार पहले भी यू वेलोसिटी से चल रही थी, कीड़े के टकराने से उसे कोई फर्क नहीं पड़ा, वो अभी भी यू वेलोसिटी से ही चल रही है। ठीक है, करण किरण ने हमें ये बोला है। सेकंड क्या है?
अख्तर ने कहा चूंकि कार का वेग बहुत ज्यादा था, कि कार जो है बहुत ज्यादा वेग से गति कर रही थी, इस वजह से कार ने कीड़े पर बहुत ज्यादा बल लगा दिया, जिसकी वजह से कीड़े की मौत हो गई है। तीसरा तर्क राहुल देते हुए कहता है कि राहुल कह रहा है कि कार और कीड़े दोनों के दोनों पर समान बल लगा है और दोनों के संवेग में बराबर परिवर्तन हुआ है। इन विचारों पर अपनी प्रतिक्रिया दें। तो यहाँ पर जो अख्तर है, अख्तर ने हमें बोला है कि कार का वेग बहुत ज्यादा था इसलिए कार ने बहुत अधिक बल लगाया है। अख्तर का केस इजी, तो पहले हम वो डिस्कस कर लेते हैं कि अख्तर बोल रहा है कि कार ने कीड़े पे बहुत ज्यादा बल लगाया है, लेकिन गति के तृतीय नियम से हमें पता है कि जब कोई एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी भी पहली ही मात्रा में उस वस्तु पर वापस बल लगाती है। मतलब जितना बल कार ने कीड़े पर लगाया है, कीड़े ने भी कार पर उतना ही बल लगाया है। तो अख्तर का स्टेटमेंट तो गलत हो गया। अख्तर तो कह रहा है कि कार ने ज्यादा बल लगाया है, तो अख्तर का तो स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। दूसरा जो किरण है वो कह रही है कि कीड़े के संवेग में ज्यादा परि, परिवर्तन आया है कार के कंपैरिजन में। तो हमें पता है कि जब भी, भी दो चीजें टकराती हैं तो दोनों के संवेग में जो परिवर्तन की दर होती है वो अप्लाइड फोर्स के बराबर है। अब जब दोनों एक दूसरे के ऊपर समान मात्रा में बल लगा रहे हैं तो उनके संवेग में परिवर्तन भी तो बराबर होगा ना, संवेग में दोनों के परिवर्तन भी बराबर हुआ है। तो किरण भी गलत कह रही है। लास्ट राहुल क्या कह रहा है हमें, राहुल कह रहा है कि कीड़े कार तथा कीड़े पर दोनों पर समान बल लगा है। क्रिया प्रतिक्रिया से हम कह सकते हैं कि हाँ दोनों पर भी समान बल लगा है, और जब बल एक दूसरे पर समान लग रहा है तो जितना बल लगता है उतना ही संवेग में परिवर्तन आ रहा है। तो जब बल समान लग रहा है तो दोनों के संवेग में परिवर्तन भी एक जैसा होगा। तो हमारा यहाँ पर यह विचार है कि राहुल सही कह रहा है और किरण और अख्तर दोनों ही गलत कह रहे हैं। तो किरण का मानना, किरण गलत कह रही है, तर्क गलत है, अख्तर का भी तर्क गलत है, राहुल का तर्क जो है वो सही है। क्यों सही है हमने डिस्कस कर लिया है। लिखना कैसे है फॉर्मली आप इसको यहाँ से देख सकते हो। एक 10 किलोग्राम द्रव्यमान की घंटी 8 सेंटीमीटर की ऊंचाई से फर्श पर गिरी। इस अवस्था में घंटी द्वारा फर्श पर स्थानांतरित संवेग की मान की गणना करो। एक घंटी जो है 10 किलोग्राम की थी, नीचे गिर गई है, तो घंटी से घंटी जब गिरी है नीचे तो उसका संवेग में कितना, उसके संवेग में कितना परिवर्तन आया आपको ये देखना है। और यहाँ पर जो एसेलरेशन है आपको कितना लेना है, 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का आपको एसेलरेशन लेना है, क्योंकि नीचे की तरफ गिरती है। कभी भी कोई वस्तु धरती की तरफ गिर रही है ना तो उसका मान आप ले लोगे प्लस का 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ऐसा क्यों होता है वो मैं आपको गुरुत्वाकर्षण पढ़ाऊंगी तब बताऊंगी। और कभी भी कोई वस्तु नीचे से ऊपर की तरफ जा रही है ना, कभी भी कोई वस्तु नीचे से ऊपर की तरफ जा रही है ना, तो हम क्या करेंगे, उसका जो त्वरण होगा वो माइनस में ले लेंगे, क्योंकि वो धरती से विपरीत दिशा में जा रही है। प्रॉपर इसका लॉजिक मैं आपको जब गुरुत्वाकर्षण पढ़ाऊंगी तब दूंगी। तो 10 किलोग्राम द्रव्यमान की घंटी है, आठ अस्सी सेंटीमीटर की ऊंचाई से गिरी है, तो घंटी का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, 10 किलोग्राम।
गिरी है 80 सेंटीमीटर की ऊंचाई से, तो दूरी कितनी हो जाएगी, 80 बटा सौ ले लूँ क्योंकि मुझे इसको मीटर में रख, मीटर में कन्वर्ट करना है, तो 0.8 मीटर। हम्म, तो आपको संवेग निकालना है। संवेग निकालने के लिए हमारे पास में क्या होना चाहिए, संवेग निकालने के लिए हमारे पास में होना चाहिए वेग। वेग तो है नहीं हमारे पास में, तो अब क्या करेंगे, हमारे पास में वेग नहीं है पर हमारे पास में एस है, हमारे पास में ए है, और क्या है हमारे पास में, और कुछ भी नहीं है। पहले तो घंटी लटकी हुई थी तो उसका आरंभिक वेग तो कितना हो जाएगा, 0 मीटर प्रति सेकंड। तो v निकाल लूंगी मैं। V निकालने के लिए मेरे पास में क्या है, v निकालने के लिए मेरे पास में होना चाहिए v square minus U square is equal to two A S लगा दो, क्योंकि टाइम तो है ही नहीं, तो टाइम वाली तो इक्वेशन लगाएंगे ही नहीं, और ये इकलौती ऐसी इक्वेशन है जिसमें टाइम नहीं आता है, ठीक है। तो we square तो मुझे निकालना है, u कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा, a कितना है, 10 है, क्वेश्चन ने बोला है। दूरी उसने कितनी तय करी है, 0.8 मीटर, ठीक है। ये we square बराबर दो सौ, सॉरी बीस इंटू आठ, बीस इंटू आठ होगा, दो सौ नहीं होगा, दस से गुणा कर रहे हैं हम, बीस इंटू जीरो पॉइंट आठ हो जाएगा। तो v square is equals to eight to जा सिक्सटीन, वन सिक्सटी, एक डिजिट छोड़ के पॉइंट लगा देंगे हम यहाँ पर, तो ठीक है। यहाँ पर v square is equals to sixteen बोल सकती हूँ मैं, तो v का, we square को क्या लिख सकती हूँ, 4 का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कट गया, तो v का मान कितना हो जाएगा, 4 मीटर प्रति सेकंड। अब उसने हमसे वेग थोड़ी पूछा, उसने तो हमसे पूछा कि संवेग में कितना स्थानांतरण, स्थानांतरित हुआ है। तो जो पहले घंटी का संवेग है वो तो कितना था, m इंटू you, तो u zero होने के कारण पहले घंटी का संवेग 0 हो गया। बाद में घंटी का जो वजन है वो कितना है, 10 किलो का है, और बाद में घंटी का वेग कितना है, 4 मीटर प्रति सेकंड के वेग से वो नीचे गिरती है, तो बाद में कितना हो जाएगा यहाँ पर, 40 किलोग्राम न्यूटन, सॉरी 40 किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। फोर्स नहीं निकाल रहे ना, फोर्स के फ्लो में मैंने यहाँ पर एन लिख दिया, फोर्स नहीं निकाल रहे हैं, मीटर प्रति सेकंड। इतना संवेग स्थानांतरित घंटी से हुआ है धरती पर। हम्म, ये रहा 40, हमारा भी 40। तो ये कुछ आपके NCERT से बैक एंड के क्वेश्चंस थे, सारे क्वेश्चंस हमने डिस्कस कर लिए हैं। I hope आपको मजा आया होगा, कनेक्टिविटी फील हुई होगी आपको कि किस तरीके से न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करना है। अब हमारे ये चैप्टर जब खत्म हो चुका है तो हम अगले चैप्टर पे प्रोसीड करेंगे। तब तक के लिए आपको क्या करना है, इन क्वेश्चंस को वापस से खुद से प्रैक्टिस करना है, क्योंकि प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक कुछ नहीं होगा। खुद के हाथ से करके देखोगे तभी आपको ज़्यादा अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। तो बच्चों मिलती हूँ मैं आपसे अगले लेक्चर में। टिल then पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, बाय बाय।